हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल प्रिंस के विलोग दोस्तो फाइनली अभी मैं आचुका हूँ सेफली खान के घर जो पीछे आप लोग यह बिल्डिंग देख रहे हैं इसी घर में सेफली खान और करीना कपूर खान रहते हैं इस बिल्डिंग का ना यह सेफली खान और करीना कपूर का है जो बहुत ही आलिसान बंगला है और इस आलिसान बंगले की बहुत सरी खासियत भी है तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको इस बंगले को पूरा एक्स्प्लोर करके दिखाते हैं थ्री वीज के अपाटमेंट सामिल है 2013 में इस संपत्ति का कूल जैसे प्राइस के बारे में बात कर लें तो 48 करोड रुपय था अब इसकी कीमत जो है वो बढ़ गई है जगह की बात करें तो यह फ्लैट 3000 वर्ग फुट तक का है सैफली खान अपनी पतनी करीना कपूर के साथ बांदरा के फार्चून हाइट्स में रहते हैं इसके अलावा वो इवराहीम कोठी गुजरात का पटवदी पैलेस और भोपाल में भी कई प्रापर्टी के मालिक है सैफली खान का जन में जो है 16 अगस्त 1970 में हुआ था उनकी उम्र की बात करें तो 51 साल के करीब वो हो चुके हैं यहाँ पर देखिए यह जो गेट बंद है उसके बगल में हाँ पर एक गेट खुला हुआ है जहाँ पर उपर लिखा है फार्चून हाइट यहीं से इंट्री होती है यही में इंट्री गेट है और कितना सांदार लुक दिया गया है बाहर का इस बंगले का और अंदर देखियों आपर गाड भी बैठे हुए है इसी के रास्ते से इंट्री होती है पाकिंग एरिया पूरा नीचे बनाया गया है फर्ष्ट फ्लोर पे और उसके उपर पे सब कुछ ये थ्री वियज के अपाट्मेंट बनाया गया है जो खूब सूरत इंट्रीर के साथ सजाया गया है आप यहां पर देखिए सम मेन गेट है आपको बता दे सैफली खान की पहली साधी अमरिता सिंग से हुई थी 1991 में और 2004 में उनसे तलाग हो गया था उनके दो बच्चे है इबराहीम अली खान और सारा अली खान और फिर तलाग के बाद उन्होंने करीना कपूर खान से साधी की है 2012 में और उनके भी दो बच्चे है उनका नाम है तैमूर अली खान पटावदी और जहागीर अली खान आपको बता दे 1992 में सेफ अली खान ने अमरिता सिंग से साधी की थी सेफ और अमरिता में 12 वर्ष का अंतर था सेफ अली खान के पिता का नाम मनसूर अली खान पटावदी है और इनके माता का नाम सरमीला टैगोर है इनकी दो बहने हैं जिसका नाम है सबा अली खान और दूसरी बहन का नाम है सोहा अली खान दोस्तो आपको बता दे सैफली खान बालीवूड एक्टर है जो पूर्व क्रिकेटर मनसूर अली खान पटाओदी और बालीवूड एक्टरेस सरमिला टैगोर के बेटे हैं सेफली खान का असली नाम साजिद अली खान है सेफली खान के पास उनके पुरोजों की जमीन जायदाद भी है आपको बता दें इनके पास हरियाडा इस्थित पटवदी पैलेस और भोपाल इस्थित पैत्रिक परपटी को मिला कर करीब 5000 करोड की संपत्ति है आपको बता दें इनके घर में एक छोटी सी लाइब्रेरी भी है जहाँ पर ये अक्सर अकेले में किताबे पढ़ा करते हैं और वहीं पर घर में उडेन वर्क यानि लकडी का इस्तमाल जादा किया गया है लकडी से बनी चीजे उनके घर को राजसी लुक देती है गाई आपको बता दें इसके अलावा सेफली खान के पास बहुत ही प्रोपर्टी जादा है उनका मुंबई में ही कई जगा पर घर है यहाँ पर देखिए किस प्रकार से इस फ्लेट को सजाया गया है बाहर की तरप से इंटेरियर बहुत ही खुबसूरत है लकड़ी का भी इस्तिमाल किया गया है और ग्लास का भी यूच किया गया है यह आलिसान बंगला जो है इसके करीब चार फ्लेट में वो लोग रहते हैं और इसके अलावा भी उनका यहाँ पर बहुत सारा फ्रोफर्टी है आपको बता दे मुंबई में अक्सर जितने भी एक्टर्स हैं वो बांदरा और जुहू चोपाटी पर ही रहते हैं यह जो आप लोग गेट देख रहे हैं बाहर के तरफ में तीन गेट लगाए गए हैं अगर आप लोग इस लोकेशन पे आना चाहते हैं तो आप लोग जब सल्मान खान के घर के पास आएंगे तो वहाँ से सिर्फ साढ़े तीन किलोमेटर के दूरी पे इनका घर है और इनके घर के बगल में रबीना टंटन का घर और उसके बगल में सचिन तेंदूलकर का घर और उसके बगल में कई सारे एक्टर्स का घर आपको देखने को मिल जाएगा यही चोरहा पड़ेगा उसके बगल में एक आलिसान ये बिल्डिंग भी है और यहाँ पर आर जो है उस सिंबल बना हुआ है उसके बगल में यहाँ पर ग्रैंड करके एक और अपार्टमेंट है तो उसके जश्ट बाजू में जो आप लोग बड़ी सी बिल्डिंग देख रहे हैं वही बिल्डिंग जो है सैफली खान और करीना कपूर खान की है बहुत ही मसुहूर ये बिल्डिंग है इसमें अक्सर उनके सगे संबंधी सारा अली खान और यहां पर जितने भी उनकी बहने हैं वो लोग आते रहते हैं तो दोस्तों आज कि इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करेंगे कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट व्लोग वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद